हेलो स्टूडेंट्स, मेरा नाम Naseem Ahmad. आज इस लेक्चर में हम इजी वे में बताएंगे Allylic, Benzylic और Vinylic hydrogen और Carbon के बारे में। का हम जो है कोई भी कंपाउंड अगर दिया रहता है तो उसमें हम आसानी से पहचान हम कैसे कर लेते हैं कि इसमें कौन सा हाइड्रोजन है, Vinylic है, Allylic है या Benzylic है, उसके बारे में हम जानकारी इसमें दे रहे हैं। यहाँ देखिए Vinylic Carbon हम इसमें निकाल रहे हैं, Vinylic, Allylic और Benzylic Carbon hydrogen की पहचान। इस तरह के जो है, जैसे ये ऑप्शन दिया है, चार है इसमें क्वेश्चन में, चारों में हमको निकालना है डिग्री, इसमें निकालना है Allylic और Benzylic hydrogen की पहचान करना है, साथ ही साथ वो, वो डिग्री उसका निकालना है, टू डिग्री और तीन डिग्री कौन सा है। तो इसमें हमको डिग्री निकालना है Allylic और Benzylic hydrogen. अब इसके हम पहचान हम कैसे करेंगे इसमें हम बता रहे हैं। देखिए Vinylic Carbon, Vinylic Carbon से जुड़े हाइड्रोजन को बोलते हैं Vinylic hydrogen. Similarly Allylic carbon की पहचान हो जाती है तो उस पर जो हाइड्रोजन होता है तो वो Allylic hydrogen होगा। सिमिलरली Benzylic Carbon की पहचान अगर होती है तो उस पर जो हाइड्रोजन जुड़ा रहता है उस कार्बन से, तो उसको बोलते हैं Benzylic hydrogen. अब देखिए Vinylic Carbon की पहचान क्या है। Vinylic Carbon, अगर कोई कार्बन डबल बॉन्ड से क्या हो, अगर कोई कार्बन डबल बॉन्ड से जुड़ा हो तो वो होता है Vinylic Carbon. अब Vinylic Carbon से जो हाइड्रोजन जुड़ा रहता है उसको बोलते हैं Vinylic hydrogen. Hydrogen जुड़ा रहता है किससे, डबली बॉन्डेड कार्बन। अगर हाइड्रोजन डबली बॉन्डेड कार्बन से जुड़ा है तो उसको बोलते हैं Vinylic hydrogen. हम इसको बता रहे हैं वन बाई वन करके। आइए कार्बन अगर देखिए, carbon attach to the adjacent to a double bond, double bond से सटे एडजेसेंट कार्बन जो होता है, डबल बॉन्ड से एडजेसेंट जो कार्बन होता है उस कार्बन को बोलते हैं Allylic Carbon. Allylic Carbon. और Allylic Carbon पर जो हाइड्रोजन होता है उस हाइड्रोजन को बोल कहते हैं Allylic hydrogen. देखिए हाइड्रोजन क्या लिखा है इसमें, Allylic hydrogen के बारे में, hydrogen attach to the carbon, स्वाभाविक है कि हाइड्रोजन कार्बन से जुड़ा रहता है। और ये कार्बन कहाँ होगा, carbon adjacent to a double bond, double bond से सटे कार्बन पर जो हाइड्रोजन होता है वो क्या होता है, Allylic hydrogen. सिमिलरली यहाँ Benzylic और Benzylic hydrogen Carbon की चर्चा हम बताते हैं। देखिए पहले इस दोनों पॉइंट को समझिए, Vinylic और Allylic Carbon, ये सब जो है निकालना है इसमें।
हम इस मॉलिक्यूल का जो चार दिया है इसमें हम Benzylic, Allylic और डिग्री हम बताते हैं। देखिए ये क्या कहता है, देखिए अब Vinylic और Allylic के बारे में हम बता रहे हैं। इसमें कार्बन पर चार बॉन्ड है, इस पर भी चार बॉन्ड, इस पर चार बॉन्ड हम कर देते हैं। हम हाइड्रोजन भी दिखा देते हैं एच यहाँ पर एच। अब देखिए ये कार्बन जो है डबल बॉन्ड से जुड़ा है तो इस कार्बन को कि Vinylic कार्बन कहते हैं। ये भी कार्बन डबल बॉन्ड से जुड़ा है तो ये कार्बन कौन सा है, Vinylic carbon. Vinylic carbon से जो हाइड्रोजन जुड़ा रहता है तो उसको बोलते हैं Vinylic hydrogen. यानी यहाँ पर हमने लिखा है vinylic hydrogen, hydrogen attach to the doubly bonded carbon. ये कार्बन जो है डबली बॉन्डेड कार्बन है, ये भी कार्बन क्या है, डबली बॉन्डेड कार्बन। तो डबली बॉन्डेड कार्बन से हाइड्रोजन को क्या बोलते हैं, Vinylic hydrogen. ये भी है Vinylic hydrogen. तो ये दोनों क्या हुआ, ये आपको Vinylic hydrogen. यानी Vinylic कार्बन पर जो हाइड्रोजन होता है Vinylic hydrogen बोलते हैं। देखिए तो इसमें जो है आपने पहचान किया, यहाँ पर देखिए कार्बन अगर डबल बॉन्ड से जुड़ा हो, carbon attach to the double bond, carbon double bond से जुड़ा है तो Vinylic कार्बन। और Vinylic hydrogen किसको बोलेंगे, हाइड्रोजन किससे जुड़ा है, डबली बॉन्डेड कार्बन। तो ये भी हाइड्रोजन डबली बॉन्डेड कार्बन से जुड़ा है तो ये Vinylic hydrogen पहचान हो गया। अब यहाँ पर देखिए Allylic कार्बन क्या कर रहा है, Allylic कार्बन कहता है डबल बॉन्ड से के सटे, डबल बॉन्ड से एडजेसेंट जो कार्बन होता है वो Allylic कार्बन हो। अब बताइए ये जो है डबल बॉन्ड है, कार्बन कार्बन डबल बॉन्ड है, तो इससे सटे है ना, इससे सटे यही कार्बन है, तो ये कार्बन कौन सा हो गया, Allylic कार्बन। ये हुआ Allylic कार्बन। डबल बॉन्ड से एडजेसेंट ये कार्बन को बोलते हैं Allylic कार्बन। इस पर जो हाइड्रोजन होता है उस हाइड्रोजन को क्या कहते हैं, Allylic hydrogen. पहचान हुआ Allylic और Vinylic hydrogen के बारे में। अब आइए यहाँ पर जो है Benzylic कार्बन किसे कहते हैं, तो Benzylic कार्बन जो है ये कहता है, देखिए अगर एरोमेटिक रिंग से, एरोमेटिक रिंग से डायरेक्ट कोई कार्बन जुड़ा रहता है तो वो कार्बन कौन सा होता है, Benzylic कार्बन। एरोमेटिक रिंग से, तो एरोमेटिक रिंग हम बना रहे हैं, ये बेंजीन रिंग है, एरोमेटिक रिंग, इससे जुड़ा कार्बन को क्या बोलते हैं? अगर कार्बन जो है डायरेक्ट बेंजीन रिंग से जुटा है तो इस कार्बन को कहते हैं बेंजाइलिक कार्बन। इस कार्बन को क्या कहेंगे? Benzylic carbon. इस पर जो हाइड्रोजन, अब बेंजाइलिक कार्बन पर जो हाइड्रोजन होता है उसे बेंजाइलिक हाइड्रोजन कहते हैं, Benzylic hydrogen. यहाँ देखिए कार्बन अटैच जुड़ा रहता है directly to a aromatic ring. Aromatic ring से अगर डायरेक्ट कोई कार्बन होता है तो Benzylic carbon. और Benzylic hydrogen क्या है? ये hydrogen attach to the carbon join directly to the aromatic ring, means वह एरोमेटिक रिंग से डायरेक्टली जो है कार्बन जो जुड़ा रहता है उस पर जो हाइड्रोजन जुड़ा रहता है उस हाइड्रोजन को क्या बोलते हैं? Benzylic hydrogen. कहने का मकसद है कि बेंजाइलिक कार्बन पर जो हाइड्रोजन होगा उसे बेंजाइलिक हाइड्रोजन बोलते हैं। तो अगर जो कार्बन डायरेक्ट एरोमेटिक रिंग से जुड़ा रहता है तो बेंजाइलिक कार्बन, और इस पर जो हाइड्रोजन होगा उसे बेंजाइलिक हाइड्रोजन। अब ये आपको पहचान हुआ Vinylic, Allylic और Benzylic hydrogen के बारे में। अब इसका उपयोग जो है हम करेंगे, क्वेश्चन जब बनाएंगे, ये सब क्वेश्चन बनाएंगे तो उसमें इसका उपयोग हम करेंगे कि हम Allylic, Benzylic, Vinylic hydrogen की पहचान हम कैसे करेंगे। आइए इसके बाद जो है एक क्वेश्चन हम बताते हैं जिसमें देखा जाए हम Vinylic, Allylic carbon hydrogen की पहचान कैसे करते हैं। जैसे एक एग्जांपल लेते हैं, इसमें Allylic, Vinylic hydrogen को निकाला जाता है और कार्बन को भी निकालते हैं। ये कार्बन कार्बन डबल बॉन्ड है, इससे जो है जुड़ा है सी एच टू, ये है सी एच थ्री, यहाँ एच जुड़ा है, यहाँ से जुड़ा है सी एच थ्री, यहाँ पर भी जुड़ा है सी एच थ्री। अब देखिए, अब आप पहचान के ये कार्बन डबल बॉन्ड से जुड़ा है तो ये कार्बन Vinylic कार्बन है, ये भी कार्बन डबल बॉन्ड से जुड़ा है तो इसे Vinylic कार्बन कहते हैं। अब Vinylic कार्बन पर, Vinylic कार्बन से जो हाइड्रोजन जुड़ा रहता है तो उसको बोलते हैं Vinylic hydrogen. देखिए ये हाइड्रोजन है डबली बॉन्डेड कार्बन से जुड़ा है, यानी Vinylic कार्बन से ये हाइड्रोजन जुड़ा है, तो ये हाइड्रोजन कौन सा हुआ? Vinylic hydrogen. Vinylic hydrogen. Vinylic hydrogen क्या कहता है? Vinylic hydrogen क्या कहता है कि जो हाइड्रोजन किससे जुड़ा हो? डबली बॉन्डेड कार्बन से। ये हाइड्रोजन जो है ये डबली बॉन्डेड कार्बन से जुड़ा है तो Vinylic hydrogen.
ये डबल बॉन्ड से एडजेसेंट कार्बन देखिए, इस डबल बॉन्ड से एडजेसेंट कार्बन ये है, ये है और ये है। ये एडजेसेंट नहीं है सी एच थ्री, ये सी एच टू एडजेसेंट है। तो ये जो है एडजेसेंट कार्बन जो होता है डबल बॉन्ड से एडजेसेंट कार्बन यानी सटा हुआ कार्बन क्या होता है, एलाइल, Allylic कार्बन होता है। और उस पर जो हाइड्रोजन होता है Allylic hydrogen. अब यहाँ पर देखिए ये कार्बन को ये हुआ Allylic कार्बन, और इस पर जो हाइड्रोजन जुड़ा है तीन, तो ये हुआ Allylic, सॉरी Allylic hydrogen. ये भी जो है, ये जो है कार्बन को Allylic कार्बन, हाइड्रोजन को बोल कहते हैं Allylic hydrogen. इस देखिए ये कार्बन जो है डबल बॉन्ड से एडजेसेंट ये कार्बन सी एच टू है, कार्बन है, इस पर दो हाइड्रोजन जुटा है, तो ये हुआ Allylic पोजीशन हो रहा है, तो इस कार्बन को Allylic कार्बन कहेंगे, और हाइड्रोजन इससे जुड़ा है, ये हुआ Allylic hydrogen. अब यहाँ पर देखिए Vinylic कार्बन कितना है, तो Vinylic कार्बन ये है और ये है, तो दो है। Vinylic hydrogen कितना है, Vinylic hydrogen एक है, वन। इसके बाद देखिए Allylic कार्बन, Allylic कार्बन इस मॉलिक्यूल में कितना है, ये है, ये है, ये है, तो यह Allylic कार्बन कितना हुआ, तीन है। और Allylic hydrogen, Allylic hydrogen हम निकाल सकते हैं, देखिए इस पर दो है, तीन है और तीन है, तो कितना हुआ आठ है। तो इस तरह अगर मान लो अगर क्वेश्चन में Allylic, Benzylic hydrogen या कार्बन अगर पूछता है तो हम जो है इस तरीके से आसानी से डिटरमाइन कर सकते हैं कि हाइड्रोजन और कार्बन कौन सा Allylic है या Vinylic है, और हाइड्रोजन भी हम कंसीडर कर सकते हैं, निकाल सकते हैं। और ये डिग्री के हम पहचान करते हैं क्योंकि जो क्वेश्चन हमको निकालना है, जो क्वेश्चन निकालना है उसमें डिग्री Allylic और Benzylic की चर्चा है। Allyl one degree, two degree, one degree, two degree and three degree हम निकालते हैं कार्बन एंड हाइड्रोजन।
कार्बन हाइड्रोजन की पहचान करते हैं। देखिए वन डिग्री कार्बन से जुड़े हाइड्रोजन को वन डिग्री हाइड्रोजन कहते हैं। टू डिग्री कार्बन से जुड़े हाइड्रोजन को टू डिग्री हाइड्रोजन। सिमिलरली तीन डिग्री कार्बन पर जो हाइड्रोजन होता है उसे तीन डिग्री हाइड्रोजन कहते हैं। One degree carbon, two degree carbon और तीन डिग्री कार्बन की पहचान किया है। अगर कोई कार्बन दूसरे एक कार्बन से जुड़ा रहता है तो वन डिग्री, दो अदर कार्बन, कोई कार्बन दो अदर कार्बन से जुड़ा रहता है तो टू डिग्री। सिमिलरली अगर कोई कार्बन तीन अदर कार्बन से जुड़ा रहता है तो तीन डिग्री, उसी तरह फोर डिग्री भी आता है। इसमें एक एग्जांपल लेते हैं, पांच कार्बन का हम कंसीडर करते हैं, इसी में हमको निकालते हैं वन डिग्री, टू डिग्री, तीन डिग्री। ये सी एच थ्री, यहाँ ले रहे C H three, C H three, यहाँ पर जो है सी एच टू, यहाँ पर एक कार्बन जोड़ रहे हैं तो सी एच थ्री, ये सी एच, ये सी एच थ्री। अब देखिए ये कार्बन अदर एक कार्बन से जुड़ा है तो ये वन डिग्री कार्बन है, ये भी जो है एक कार्बन से जुड़ा है वन डिग्री कार्बन। ये कार्बन तीन अदर कार्बन से जुड़ा है तो इस कार्बन को तीन डिग्री कार्बन। ये कार्बन दो अदर कार्बन से जुड़ा है तो टू डिग्री कार्बन। ये four degree carbon, four other carbon से जुड़ा है, ये वन डिग्री कार्बन, ये भी क्या है वन डिग्री कार्बन। और वन डिग्री कार्बन से वन डिग्री कार्बन से जुड़े वन डिग्री कार्बन से जुड़े हाइड्रोजन को वन डिग्री हाइड्रोजन कहते हैं। तो यहाँ पर कितना है तीन, तीन हाइड्रोजन है, वन डिग्री है ना, वन डिग्री हाइड्रोजन कितना है तीन है। तो हम यहाँ लिख रहे हैं वन डिग्री कार्बन कितना है इस मॉलिक्यूल में, एक दो, ये भी वन डिग्री है, तीन चार पाँच है। और वन डिग्री हाइड्रोजन, तो वन डिग्री कार्बन से जुड़े हाइड्रोजन को वन डिग्री हाइड्रोजन बोलते हैं। तो यहाँ देखिए इस पर ये तीन है, ये तीन छः, तीन नौ, तीन बारह, तीन पंद्रह, फाइव इंटू थ्री ये पंद्रह हुआ one degree hydrogen. Two degree carbon हम कंसीडर इसमें करते हैं तो टू डिग्री कार्बन क्या है एक ही है इसमें, और two degree hydrogen, two degree carbon से दो हाइड्रोजन जुटा है तो टू डिग्री कार्बन से जुड़े हाइड्रोजन को टू डिग्री हाइड्रोजन बोलते हैं, तो ये दो हो गया। सिमिलरली जो है तीन डिग्री कार्बन, तीन डिग्री कार्बन जो है एक ही है, ये तीन डिग्री कार्बन है, और इस पर जो है तीन डिग्री हाइड्रोजन एक ही है, तीन डिग्री कार्बन पर एक हाइड्रोजन है तो एक है। तो इस तरह हम कार्बन का और हाइड्रोजन का डिग्री हम निकाल लेते हैं। ये फोर डिग्री कार्बन है, एक ही है फोर डिग्री कार्बन, लेकिन इस पर हाइड्रोजन नहीं होता। क्वेश्चन कहता है आइडेंटिफाई, ए में कह रहा है two degree and allylic hydrogen, तीन degree and Benzylic hydrogen. तो ये हाइड्रोजन का डिग्री भी पूछ रहा है और साथ ही साथ Allylic और Benzylic hydrogen की भी पहचान करना है। फर्स्ट देखिए, फर्स्ट क्या है, देखिए ये कार्बन जो है डायरेक्ट रिंग से जुड़ा है, तो ये कार्बन पर जो हाइड्रोजन होता है वो क्या होगा, Benzylic hydrogen. अगर कोई कार्बन डायरेक्ट रिंग से जुटा रहता है तो उस कार्बन, वो कार्बन Benzylic कार्बन, और इस Benzylic कार्बन पर जो हाइड्रोजन है वो क्या है, Benzylic hydrogen. तो ये हाइड्रोजन है आपका कौन सा, Benzylic, Benzylic hydrogen, Benzylic है। अब इस डिग्री कितना है, अब इस कार्बन का हम डिग्री पहले निकालते हैं, तो कार्बन का जो डिग्री हुआ उस वही डिग्री क्या हाइड्रोजन का होता है। तो ये कार्बन देखिए तीन अदर कार्बन से जुड़ा है, तो ये तीन डिग्री कार्बन है, और तीन डिग्री कार्बन से जुड़े हाइड्रोजन को क्या बोलते हैं, तीन डिग्री। तो ये हाइड्रोजन क्या है, तीन डिग्री है। तो यह तीन डिग्री हाइड्रोजन है और साथ ही साथ Benzylic भी है। यहाँ पर आइए इसको हम देखते हैं। देखिए ये डबल बॉन्ड से एडजेसेंट कार्बन क्या होता है, Allylic कार्बन होता है, और उस पर जुड़े हाइड्रोजन को Allylic hydrogen. तो ये डबल बॉन्ड से, डबल बॉन्ड से एडजेसेंट कार्बन ये है, तो ये कौन सा है, Allylic भी है, Allylic, और इस पर जो हाइड्रोजन है तो Allylic hydrogen. तो ये आपका कौन सा है, Allylic hydrogen, हम लिख रहे हैं Allylic hydrogen, Allylic hydrogen. अरे ये देखिए ये कार्बन जो है डायरेक्ट बेंजीन रिंग से जुटा है, तो ये कार्बन कौन सा है, Benzylic, और इस पर जुड़ा हाइड्रोजन क्या होगा, Benzylic hydrogen. तो ये जो है ये, ये हाइड्रोजन ये जो है डबल बॉन्ड से सटे कार्बन ये है, तो ये Allylic भी है, और ये कार्बन जो है बेंजीन रिंग से डायरेक्ट जुटा है तो Benzylic. तो ये हाइड्रोजन जो है Allylic और Benzylic दोनों है। तो इसमें हम देते हैं, ये है, ये आपका Allylic एंड Benzylic. इससे अगर मान इधर से देखते हैं तो ये डबल बॉन्ड से एडजेसेंट कार्बन Allylic, और ये कार्बन जो है एरोमेटिक रिंग से जुटा है तो ये Benzylic भी है। अब इसका डिग्री हम पता लगा लेते हैं। ये कार्बन दो का अदर कार्बन से जुड़ा है तो ये टू डिग्री, तो ये हाइड्रोजन भी क्या डिग्री हुआ, टू डिग्री। तो two degree and.
और साथ ही साथ क्या है, Allylic एंड Benzylic hydrogen. तो हाइड्रोजन टू डिग्री है और ये हाइड्रोजन क्या है, Allylic भी है और Benzylic भी है। आइए इसमें देखा जाए, अब ये देखिए ये डबल बॉन्ड, इस डबल बॉन्ड से एडजेसेंट कार्बन ये है, तो ये कार्बन जो है कौन सा है, Allylic कार्बन है। हाइड्रोजन जो जुटा है Allylic hydrogen. इसे डबल बॉन्ड से एडजेसेंट ये कार्बन है, तो ये कार्बन तो Allylic है लेकिन हाइड्रोजन नहीं है इस पर। ये कार्बन डायरेक्ट रिंग से जुटा है तो ये Benzylic भी कार्बन है। तो ये कार्बन Allylic और Benzylic दोनों है, लेकिन इस पर हाइड्रोजन नहीं है। हमको हाइड्रोजन निकालना है तो इसको अगर इसको छोड़ देते हैं। यहाँ आइए, इस डबल बॉन्ड से एडजेसेंट कार्बन ये Allylic है, इस पर जो हाइड्रोजन जुड़ा है वो क्या है, Allylic hydrogen है। और ये कितना डिग्री है, ये कार्बन दो कार्बन से जुटा है तो ये टू डिग्री और Allylic है। तो ये जो हाइड्रोजन है वो क्या है, two degree and Allylic hydrogen है। यहाँ देखा जाए, यहाँ दो गो दिया है, एक रिंग दिया है, एक में एगो रिंग रिंग है लेकिन उसमें क्या है, एरोमेटिक रिंग नहीं है, एगो डबल बॉन्ड है इसमें, एक ही डबल बॉन्ड। ये एरोमेटिक रिंग है, ये एरोमेटिक रिंग नहीं है। आइए ये देखिए डबल बॉन्ड से एडजेसेंट कार्बन, इस डबल बॉन्ड से एडजेसेंट कार्बन क्या है, ये है। डबल बॉन्ड से एडजेसेंट कार्बन क्या होता है, Allylic. तो ये जो है Allylic कार्बन है, इस पर जो हाइड्रोजन होगा वो Allylic hydrogen होगा। तो इस पर देखिए इस कार्बन पर जो है दो बॉन्ड है, तो दो बॉन्ड की कमी है तो दो हाइड्रोजन यहाँ पर होगा। तो दो हाइड्रोजन जो यहाँ पर है वो कौन सा होगा, तो ये कार्बन कौन सा है, Allylic कार्बन है। तो इस पर जो हाइड्रोजन होगा वो क्या होगा, Allylic hydrogen होगा। तो यहाँ ये इस पर जो है कार्बन जो है वो क्या है, Allylic है। और इस पर जो हाइड्रोजन होगा उसे क्या बोलेंगे, Allylic hydrogen. और ये कितना डिग्री है, ये दो अदर कार्बन से जुड़ा है तो ये two degree and allylic hydrogen, two degree allylic hydrogen. आइए इसको कंसीडर किया जाए, इसको इसको यहाँ ये भी जो है डबल बॉन्ड से डबल बॉन्ड से, डबल बॉन्ड से एडजेसेंट कार्बन ये है, डबल बॉन्ड से एडजेसेंट कार्बन ये है, तो ये कार्बन जो है क्या है, ये भी क्या है, Allylic कार्बन है। डबल बॉन्ड से एडजेसेंट कार्बन को Allylic, तो ये तीन हाइड्रोजन जो दिखाई दे रहा है ये तीनों हाइड्रोजन क्या है, Allylic hydrogen है। लेकिन चूंकि ये कार्बन एक ही कार्बन से जुटा है तो ये वन डिग्री और Allylic, ये हाइड्रोजन क्या है, वन डिग्री है और Allylic है। तो यहाँ क्वेश्चन में कह रहा है टू डिग्री और तीन डिग्री की चर्चा है। अगर, अगर इसे अगर पूछता, इसका अगर हम जवाब देते हैं तो ये हाइड्रोजन वन डिग्री है और Allylic है। आइए रिंग से सटे कार्बन, जो कार्बन रिंग से सटे रहता है उसको बोलते हैं Benzylic. तो ये कार्बन देखिए, ये, ये कार्बन जो है, ये कार्बन रिंग से जुड़ा है, ये कार्बन रिंग से जुड़ा है, तो ये कार्बन कौन सा है, ये Benzylic है, Benzylic कार्बन। आ, इस पर जो हाइड्रोजन होगा वो Benzylic hydrogen होगा, तो ये आपका हुआ Benzylic hydrogen. इस पर जो हाइड्रोजन होगा इस कार्बन पर, चूंकि ये कार्बन डायरेक्टली रिंग से जुटा है तो इस पर जो हाइड्रोजन होगा Benzylic hydrogen. और कितना डिग्री है, ये कार्बन तीन कार्बन से जुटा है, तो ये तीन डिग्री एंड Benzylic. तो इस तरह हम पहचान कर रहे हैं और रूल की मदद से जो हम बताए हैं तो किसी भी स्पीसीज में कंपाउंड में आप पता लगा सकते हैं Vinylic, Allylic और Benzylic hydrogen का। अब उसकी जो है अगर ये पहचान हो जाती है तो अब इसकी रिएक्टिविटी हम जो है आने वाले क्लास में हम बताएंगे कि Allylic hydrogen, Benzylic hydrogen तीन डिग्री, टू डिग्री, वन डिग्री और अल्काइल में उसमें उसकी रिएक्टिविटी बताएंगे कि रिएक्टिविटी एक दूसरे से कितना टाइम्स ज़्यादा होता है। अब इसमें ये हैलो एल्केन में जो है विनाइल क्लोराइड, एलाइल क्लोराइड के बारे में हम बता देते हैं। विनाइल ग्रुप जो होता है, विनाइल ग्रुप जो है, जैसे लिखते हैं विनाइल ग्रुप, तो विनाइल ग्रुप जो है हम कैसे निकालते हैं, देखिए इथिलीन जो होता है C S two double bond C S two जो होता है, इससे एक हाइड्रोजन हटा देते हैं। इथिलीन, इथिलीन से एक हाइड्रोजन हटा देंगे तो यही मिलता है, तो इसको बोलते हैं विनाइल ग्रुप है। ये क्या है, विनाइल ग्रुप। देखिए ये कार्बन डबल बॉन्ड से जुड़ा है, ये कार्बन डबल बॉन्ड, ये Vinylic कार्बन है, हाइड्रोजन भी क्या है, Vinylic hydrogen है। एग्जाम्पल में अगर यहाँ लिखता है, जैसे लिखते हैं कि विनाइल क्लोराइड। तो इसका क्या फॉर्मूला होगा? C H two double bond C H, vinyl है, इसमें सी एल जोड़ देंगे, विनाइल क्लोराइड। ब्रोमाइड बोलता है तो बी आर हम लिख सकते हैं। एलाइल ग्रुप, एलाइल ग्रुप तो प्रोपीन, प्रोपीन में तीन कार्बन होता है, एक डबल बॉन्ड रख देते हैं तो ये C H two C H, और यहाँ से जो है एक हाइड्रोजन को हटा देते हैं तो ये ग्रुप मिलता है, ये एलाइल ग्रुप है। अगर हम लिखते हैं इसे C H two double bond C H और सी एच टू, देखिए डबल बॉन्ड से एडजेसेंट कार्बन ये क्या है, Allylic कार्बन है, उससे जुड़े हाइड्रोजन को Allylic hydrogen, यहाँ दो गो Allylic hydrogen है और यहाँ सी एल अगर लिख देते हैं तो इसका नाम क्या हुआ, एलाइल क्लोराइड। इसके चर्चा जो है हैलोएल्केन में हम करेंगे। विद्यार्थियों मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, पसंद हो तो लाइक और शेयर कीजिए। धन्यवाद।